दोस्तों नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। बिहार से जो खबर आ रही है वो चौंकाने वाली है। आपको याद होगा कि अश्विनी चौबे ने पिछले दो चार दिन पहले एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि 2025 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी नेतृत्व में सरकार बनेगी, मतलब बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में रहेगी। अभी Nitish kumar NDA के अहम सहयोगी दल के नेता, जेडीयू के नेता, बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar अभी NDA के साथ है, लेकिन अश्विनी कुमार, अश्विनी चौबे बीजेपी के केंद्रीय, पूर्व केंद्रीय मंत्री, गद्दावर नेता बिहार के, बीजेपी बिहार पे एक पकड़ रखने वाले नेता, उनका ये बयान आना कि 2025 के चुनाव में बीजेपी जो है वो बीजेपी के नेतृत्व में जो है सरकार बनेगी, मतलब बड़े भूमि, बड़े भाई की भूमिका में बीजेपी रहेगी, जो अब तक जेडीयू रहती थी, Nitish kumar को मुख्यमंत्री बनाया जाता था। उसके बाद अचानक Nitish kumar का राजभवन में अभी जाना, अभी की खबर बता रहा हूं, Nitish kumar भारी बा-, बारिश के बीच राजभवन पहुंचते हैं और जमीनी जो पटना के जो सूत्र है उसके मुताबिक 40 मिनट तक ये मुलाकात चलती है। Nitish kumar का ये इतिहास बताता है कि जब भी Nitish kumar जो है कुछ बड़ा फैसला लेने वाले होते हैं, अगर साफ शब्दों में कहें Nitish kumar अगर पलटने वाले होते हैं तो सीधा राजभवन का रास्ता देखते हैं। भारी बारिश के बीच Nitish kumar का राजभवन जाना सत्ता के गलियारों में और तमाम राजनीतिक गलियारों में पक्ष और विपक्ष में एक हलचल पैदा कर दिया है। क्या Nitish kumar कुछ बड़ा फैसला लेने वाले हैं? क्या Nitish kumar राजभवन में क्या करने गए? कुछ चर्चा करने गए? क्या सरकार के उलटफेर पे बातचीत करने गए? क्या कुछ हस्ताक्षर कराने गए? इसको लेकर चर्चा लगातार जो है लोग लिख रहे हैं कि Nitish kumar क्या कुछ बड़ा फैसला लेने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है Nitish kumar जो है NDA 3.0 में तो मौजूद है ही, लेकिन नाराज भी बताए जा रहे थे। इनकी जो मांग थी वो नहीं मानी गई। इनकी मांग शिक्षा मंत्रालय, रेल मंत्रालय की थी, वो नहीं मिला इनको। तो Nitish kumar नाराज तो बताए ही जा रहे थे। उसके बाद अश्विनी चौबे का ये बयान कि बिहार 2025 विधानसभा चुनाव में बीजेपी जो है, बीजेपी के नेतृत्व में चुनाव लड़ी, लड़ी जाएगी, मतलब बीजेपी जो है बिहार में चुनाव लड़ेगी, मुख्यमंत्री बीजेपी का होगा। तो मतलब Nitish kumar को कहीं ना कहीं बीजेपी जो है साइडलाइन करने की कोशिश उनके बयानों से ये मालूम होता है, क्योंकि वो गद्दावर नेता अश्विनी कुमार चौबे, कोई, कोई मामूली कोई प्रवक्ता नहीं है जो मुंह बोले हैं कुछ भी बयान दे दे। केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं पूर्व में, अमित शाह प्रधानमंत्री मोदी से गहरा ताल्लुकात है उनका, मजबूत ताल्लुकात है। तो उनका ये बयान आना कहीं ना कहीं नीतीश कुमारों का, Nitish kumar के कान को खोल दिया है और Nitish kumar अभी जो है वो राजभवन पहुंच जाते हैं। तो इसकी चर्चा चल रही है लगातार। और आपको पता है कि NDA 3.0 में Nitish kumar है और उनकी एक मांग और है, वो है बिहार को विशेष राज्य के दर्जे की मांग।
अभी दिल्ली में उन्होंने 29 जून को राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई थी। उस बैठक में उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि केंद्र से उन्होंने मांग कर दिया कि हमें जो है बिहार को विशेष राज्य का दर्जा चाहिए। उसको लेकर प्रधानमंत्री मोदी जो है वो कोई बयान नहीं देते हैं, बीजेपी के नेता कुछ कुछ बयान नहीं आता है। तो मतलब Nitish kumar के लिए एक मजबूरी भी है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाना है उन्हें। अगर नहीं मिलता है तो बिहार में Nitish kumar की राजनीतिक भविष्य जो है वो खतरे में आ जाएगी, क्योंकि विपक्ष जो है जैसे तेजस्वी यादव हैं, लालू यादव हैं, वो लगातार हमलावर रहता है कि Nitish kumar जो है डबल इंजन की सरकार में इतने साल रहे, कमोबेश 2000 में 2005 से लेकर 2024 तक 20 साल उन्होंने मुख्यमंत्री का पद संभाला। उसके बाद भी डबल इंजन, ज़्यादातर डबल इंजन के साथ रहे, मतलब केंद्र में NDA के साथ रहे उन्होंने, लेकिन फिर भी विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला। तो उनकी भी एक मजबूरी है विशेष राज्य के दर्जे की, जो पूरी होती नहीं दिख रही है। उसके बाद अश्विनी चौबे का ये बयान कि हम जो है वो बीजेपी नेतृत्व में चुनाव लड़ी जाएगी, बड़े भाई की भूमिका बीजेपी की रहेगी। तो क्या इसको देखकर Nitish kumar घबरा रहे हैं? क्या Nitish kumar को चिंता सता रही है? और Nitish kumar का इतिहास तो आपको पता ही है, Nitish kumar जहां जो है उनको महसूस होता है कि हम यहाँ फिट नहीं बैठ रहे हैं, असहज महसूस करते हैं, पलटी मार लेते हैं। यही आप जो है तेजस्वी यादव उप मुख्यमंत्री थे, rjd के साथ Nitish kumar थे, पलटी मार लिए, असहज महसूस किए, घोटालों के आरोप लगे तेजस्वी यादव पे, फिर पलटी मार लिए, कह रहे कि सही से सुचारू रूप से चलाए नहीं, चलाने नहीं दिया जा रहा था सरकार को। तो इस बार Nitish kumar क्या फैसला लेने वाले हैं, क्या कुछ करने वाले हैं? नाराज तो बता ही जा रहे हैं कि Nitish kumar भाई नाराज हैं, क्योंकि अभी लगातार छठा छठवां दिन जो सदन का चला और शपथ ग्रहण भी हुआ, कहीं Nitish kumar दूर दूर तक नहीं दिखे। तो ये बीजेपी के लिए जो है, अब यहाँ पे बीजेपी की बात कर लें तो बीजेपी के लिए मुश्किल जो है वो कम होती नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि बीजेपी में जो Nitish kumar है वो अहम घटक दल हैं। अगर उनके जाने से जो है बीजेपी मुश्किल में आ जाएगी, सरकार मुश्किल में आ जाएगी। तो दूसरी तरफ सिर्फ बीजेपी ही नहीं, tdp का, का के जो नेता हैं, केंद्रीय मंत्री है, जो मोदी 3.0 में सबसे युवा मंत्री है राम मोहन नायडू, चंद्रबाबू नायडू के सबसे करीबी बताए जाते हैं, उनका ये बयान आ गया कि विशेष राज हमें भी चाहिए, तो वो भी विशेष राज के दर्जे की मांग कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए मुश्किल इसलिए है कि एक तरफ विपक्ष जो है वो पूरा खूंटा ठोके हुआ है, पूरा हमलावर है, सांसदों की संख्या विपक्ष के पास इतनी है कि वो आत्मविश्वास से लबरेज है, तो वो कोई कसर नहीं छोड़ता, उनको संभालना। और दूसरी तरफ जो अहम सहयोगी दल है वो लगातार हमलावर रहता है, वो लगातार मांग कर देता है कुछ ना कुछ। अभी विशेष राज्य के दर्जे की मांग जो tdp ने कर दी, उनकी मजबूरी है, क्योंकि तेलंगाना से अलग हुए, आपको पहले भी बताएं कि 10 साल हो गई, लेकिन राज्य की स्थिति ठीक नहीं है।
दो दो हज़ार पाँच से दो हज़ार चौबीस चल रहा है और मुख्यमंत्री Nitish kumar है, विशेष राज्य का दर्जा अब तक नहीं मिला। तो तो BJP के लिए जो है ये मुश्किल जो है वो बढ़ती तो नज़र आ रही है कि सबको मना के रखना, सबको जो है लेकर चलना। तो क्या अगर Nitish kumar जो है राजभवन में जिस तरीके से अभी प्रवेश किए हैं भारी बारिश के बीच और कोई बड़ा फैसला ले लेते हैं, अगर यूँ कहें कि नीतीश, देखिए कुछ लोग इसमें कह रहे हों कि ये बड़ा जल्दबाजी होगा कि Nitish kumar जो है कि ये खबर दिखाना कि Nitish kumar पलटी मार देंगे, क्योंकि Nitish kumar तो खुश दिखते हैं बहुत ज़्यादा। तो Nitish kumar की अगर बात कहें तो Nitish kumar वो Nitish kumar है जो कहे थे, कभी कहे थे कि मिट्टी में मिल जाएंगे, BJP में नहीं जाएंगे। तो राजनीति में कुछ भी जो है नामुमकिन सा नहीं है, राजनीति में कुछ भी कुछ भी हो सकता है। अमित शाह ने कहा था कि Nitish kumar का दरवाज़ा जो है वो हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गया, फिर वो दरवाज़ा खुल गया। Nitish kumar जो है कई बार पलटी मार चुके हैं। तो क्या लग रहा है इस बार जो है Nitish kumar bihar में अपनी राजनीतिक भविष्य के उज्जवल देखने के लिए, उज्जवल रहने के लिए एक बार फिर पलटी मारेंगे? क्योंकि आपको पता है Nitish kumar जहां असहज महसूस करते हैं पलट जाते हैं। तो Nitish kumar कोई छोटा मोटा चेहरा तो है नहीं। Nitish kumar आपको भी पता है राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं चलती है, Nitish kumar को लोग प्रधानमंत्री के रूप में देखना पसंद करते हैं। अगर लगातार लोग जो है उनके नाम को आगे आगे रखते हैं। अभी जब वो इंडिया गठबंधन में थे तो उनके नाम को आगे रखा जा रहा था। तो Nitish kumar कोई छोटा मोटा चेहरा नहीं है। अगर Nitish kumar को कोई कम आंकता है किसी गठबंधन में, कम दिखाने की कोशिश करता है, तो ये सही भी नहीं है। और ये जो फैसला Nitish kumar क्या कुछ लेते हैं, क्या कुछ खबर आगे निकल के आती है और क्या कुछ सूत्र जो है वहाँ से खबर भेजते हैं, वो तमाम चीज़ें आपको बताएंगे। लेकिन सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है, सोशल मीडिया पे इसको लेकर लोग क्या लिख रहे हैं, एक बार वो नज़र डाल लेते हैं। पहले bihar राजभवन का वो ट्वीट देखिए आप। माननीय राज्यपाल श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से माननीय मुख्यमंत्री श्री Nitish kumar ने राजभवन आकर शिष्टाचार मुलाकात की। तो राजभवन ने ये ट्वीट किया, उसके बाद जो हलचल तेज़ हो गई। Nitish kumar की वो गाड़ी गाड़ी की वीडियो भी आई जब वो राजभवन में प्रवेश कर रहे थे, वो तमाम चीज़ें। मोनू कुमार हैं, राजनीतिक पंडित हैं, क्या लिख रहे हैं देखिए एक बार। Nitish kumar ने राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मुलाकात की। केंद्र में नई सरकार बनाने के बाद राज्यपाल से पहली मुलाकात है। Nitish kumar राज्यपाल से मिलते हैं तो सियासत के गलियारों में हड़कंप मच जाता है। ये भी वही बात कर कह रहे हैं कि जब भी राज्यपाल से मिलते हैं तो हड़कंप तो मच मच जाता है। तो तमाम जो खबरें हैं वो लगातार चल रही है। लोग क्या लगा रहे हैं कि इस बार क्या कुछ होता है, जो भी होता है आपको उसका अपडेट करते रहते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो से बने हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।